श्री महाकाल आदेश। बहुत सारे लोगों का यह कहना रहा है हमेशा से कि उनके ग्रह उन्हें दूषित प्रभाव दे रहे हैं या उनके ग्रह उनके अनुसार नहीं हैं, जिससे कि उनके जीवन में बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो आज एक ऐसा अद्भुत उपाय देने वाले हैं जो अपने आप में बहुत ही अद्भुत है, और यह उपाय है माँ भगवती की उपासना का, यानी कि माँ भगवती के एक बहुत ही गुप्त स्वरूप की साधना है यह, यानी कि शूलनी दुर्गा स्वरूप की। यानी माँ भगवती का एक स्वरूप है शूलनी दुर्गा स्वरूप। जो ये शूलिनी दुर्गा स्वरूप है, इस स्वरूप में माँ भगवती का जो वर्ण है यानी रंग है, वो रंग श्यामा रंग है, यानी कि बिल्कुल श्यामा कलर है उनका, और उनके अष्टभुजाएं हैं। उन अष्टभुजाओं में उनके तमाम तरीके के अस्त्र शस्त्र हैं और बहुत ही प्रचंड स्वरूप है। तो ये शूलिनी दुर्गा स्वरूप की उपासना मूलतः ग्रह दोषों को नष्ट करने के लिए की जाती है और क्षुद्र तरीके के जो रोग हैं उनको नष्ट करने के लिए की जाती है। जैसे किसी ग्रह की वजह से कोई समस्या हो रही है या किसी ज्योतिषी ने बोला है कि आपका ये ग्रह गलत फल दे रहा है और आपके ग्रह आपके अनुसार नहीं है, तो उन तमाम स्थितियों से बचने के लिए, उन तमाम दोषों को कम करने के लिए शूलिनी दुर्गा माँ की उपासना की जाती है। शूलिनी दुर्गा स्वरूप में माँ सिंह के ऊपर नजर आएंगी और उसके ऊपर सिंह के ऊपर विराजमान होंगी माँ भगवती, और उनका जो वर्ण है यानी उनका जो रंग है वो रंग श्यामा रंग है, यानी कि काले वर्ण में है माँ, और उनके हाथों में तमाम तरीके के अस्त्र शस्त्र हैं। ये स्वरूप शूलिनी दुर्गा स्वरूप है। तो ये जब भी आप साधना करेंगे तो इसके लिए आप संकल्प लें कि आपके जो ग्रह दोष हैं वो नष्ट हों और माँ शूलिनी दुर्गा आपके ऊपर विशिष्ट कृपा करें। और इसके बाद आप मंत्र जाप करिए। दिशा पूर्व और उत्तर रहेगी, क्योंकि सात्विक तरीके से करने वाले पूजा पद्धति में आपकी दिशा पूर्व या उत्तर ही होती है। आसन कोई भी ले लीजिए, कुश का आसन ले लीजिए, लाल कंबल का आसन ले लीजिए, वस्त्र कोई भी धारण कर लीजिए। अगर लाल वस्त्र हैं तो लाल वस्त्र धारण कर लीजिए। इसके बाद दीप प्रज्वलित कर लीजिए, माँ की प्रतिमा रख लीजिए और उसके बाद अगरबत्ती वगैरह करके, प्रतिमा की आरती वगैरह करके इसके बाद आप जाप शुरू करिए। तो मंत्र सुन लीजिए। मंत्र है ज्वल ज्वल शूलिनी दुष्ट ग्रह हुम फट स्वाहा, ज्वल ज्वल शूलिनी दुष्ट ग्रह हुम फट स्वाहा, ज्वल ज्वल शूलिनी दुष्ट ग्रह हुम फट स्वाहा। ये मंत्र है, याद रखिए। इसमें जो हुम बोला है वो हुम है, हुम नहीं है, हुम है, यानी कि छोटा हु। तो ये मंत्र का विशेष गौर करिएगा कि मंत्र का उच्चारण आपका सही होना चाहिए। मंत्र एक बार दोबारा सुन लें। ज्वल ज्वल शूलिनी दुष्ट ग्रह हुम फट स्वाहा, ज्वल ज्वल शूलिनी दुष्ट ग्रह हुम फट स्वाहा। ये मंत्र है। इस मंत्र का आपको जाप करना है। सवा लाख मंत्र जाप करना है। सवा लाख मंत्र जाप करने के बाद आपको आहुति करनी है, दस हजार मंत्रों की आहुति करनी है आपको। लेकिन अगर इसमें संभव ना हो या आप एक बार में ही दस हज़ार मंत्रों की आहुति नहीं कर सकते हैं तो आप क्रम से कर सकते हैं, यानी आज आप कर लीजिए एक हज़ार आठ आहुति, इसके बाद अगले दिन कर लीजिए, ऐसे आप दस दिन में भी वो आहुति कर सकते हैं। लेकिन ये ज़रूरी है क्योंकि जब आप ये जो साधना है ये जब आप अपने ग्रहों के लिए करेंगे तो उसके लिए बहुत ही अनिवार्य है। और अगर आप चाहते हैं कि अभी इसका प्रयोग आपको अपने ग्रहों के लिए नहीं करना है, सिर्फ आपको मंत्र जागृत करना है, तो उसके लिए आप सिर्फ सवा लाख मंत्र जाप करिए इस मंत्र का, और इसके बाद एक हज़ार आठ आहुति कर लीजिए। घी से आहुति होगी और कुछ मिलाने की आवश्यकता नहीं है। जब आप ये आहुति करेंगे तो उससे ये मंत्र जागृत हो जाएगा। और इसके बाद आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं कि यदि किसी व्यक्ति को कोई समस्या है और उसके ग्रह उसको दुष्ट फल दे रहे हैं तो उस व्यक्ति का आप संकल्प लेकर उस व्यक्ति का आप संकल्प ले लीजिए कि हम इस व्यक्ति के लिए जाप कर रहे हैं। उसके बाद इक्कीस हज़ार मंत्रों का जाप करके एक हज़ार आठ आहुति अगर आप कर देंगे तो उससे उस व्यक्ति को फर्क नजर आएगा, उसकी जो समस्याएं हैं वो नष्ट होंगी। और यदि किसी व्यक्ति को रोग वगैरह पैदा हो रहे हैं, उसके शरीर में कुछ ऐसे रोग उत्पन्न हो रहे हैं जिन लोगों को कहीं ना कहीं ज्योतिषी बताते हैं कि उसको ये रोग उसके ग्रहों के कारण मिल, मिल रहे हैं, तो इस तरीके की स्थिति में अगर आप इस तरीके का अनुष्ठान उस व्यक्ति के लिए करेंगे तो निश्चय ही उसको विशेष लाभ होगा। जय श्री महाकाल। आदेश।